अफ्रीका से America तक धरती में हो रहे बदलाव हो सकते हैं खतरनाक। क्या है ये बदलाव, आइए देखते हैं। धरती इस समय हैरत अंगेज बदलाव से गुजर रही है। कुछ बेहद खतरनाक बदलाव हो रहे हैं। ज़मीन के एक बड़े हिस्से में धरती की चुंबकीय शक्ति कमज़ोर हो गई है। ये इतनी कमज़ोर हो चुकी है कि अगर इस इलाके के ऊपर से विमान निकले तो उसे संपर्क स्थापित करने में दिक्कत आएगी। हैरान हुए ना आप? आइए जानते हैं कि आखिर ये समस्या क्या है और ये कैसे आई। धरती के एक बहुत ही बड़े हिस्से से चुंबकीय शक्ति कमज़ोर हो गई है। ये हिस्सा करीब दस हज़ार किलोमीटर में फैला है। इस इलाके के तीन हज़ार किलोमीटर नीचे धरती के आउटर कोर तक चुंबकीय क्षेत्र की शक्ति में कमी आई है। अफ्रीका से लेकर दक्षिण America तक करीब करीब दस हज़ार किलोमीटर की दूरी में धरती के अंदर मैग्नेटिक फील्ड की ताकत कम हो चुकी है। सामान्य तौर पर इसे बत्तीस हज़ार नैनो टेस्ला होना चाहिए था, लेकिन उन्नीस सौ बहत्तर से 2020 तक यह घटकर चौबीस हज़ार से बाईस हज़ार नैनो टेस्ला तक जा पहुंची है। ये जानकारी यूरोपियन स्पेस एजेंसी के सैटेलाइट स्वार्म से मिली है। धरती के इस हिस्से पर चुंबकीय क्षेत्र में आई कमजोरी की वजह से धरती के ऊपर तैनात सैटेलाइट्स और उड़ने वाले विमानों के साथ संचार करना मुश्किल हो सकता है। वैज्ञानिकों ने बताया कि पिछले 200 सालों में धरती की चुंबकीय शक्ति में 9 फीसदी की कमी आई है, लेकिन अफ्रीका से दक्षिण America तक चुंबकीय शक्ति में काफ़ी कमी देखी जा रही है। साइंटिस्ट इसे साउथ अटलांटिक एनोमली कहते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि धरती की चुंबकीय शक्ति में हमें क्या मतलब, तो आपको बता दें कि धरती की चुंबकीय शक्ति की वजह से ही हम अंतरिक्ष में आने वाली रेडिएशन से बचे रहते हैं। इस शक्ति के सहारे सभी प्रकार के संचार प्रणालियों जैसे सैटेलाइट, मोबाइल, चैनल आदि काम कर रही हैं। धरती की मैग्नेटिक फील्ड कैसे पैदा होती है, आइए थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं। धरती के अंदर गर्म लोहे का बहता हुआ समंदर है। यह धरती की सतह से करीब तीन हज़ार किलोमीटर नीचे होता है। यह घूमता रहता है। इसके घूमने से धरती के अंदर से इलेक्ट्रिकल करंट बनता है जो ऊपर आते आते इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में बदल जाता है। अफ्रीका से America तक जो बदलाव हो रहे हैं, हाल ही में कुछ स्टडीज़ आई थी कि धरती का मैग्नेटिक नॉर्थ पोल अपनी जगह बदल रहा है। यह पोल कनाडा से साइबेरिया की ओर जा रहा है। यह इसी गर्म पिघले हुए लोहे के घूमने की वजह से हो रहा है। अफ्रीका से दक्षिण America तक के इलाके में जो मैग्नेटिक फील्ड की कमी आई है, उससे उस इलाके के ऊपर हमारी चुंबकीय सुरक्षा लेयर कमज़ोर हो गई है, यानी इस इलाके में अंतरिक्ष से आने वाली रेडिएशन का असर ज़्यादा हो सकता है। जर्मन रिसर्च सेंटर शोधकर्ता मर्गेन मात्सेका ने बताया कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी का स्वार्म सैटेलाइट इसलिए बनाया गया था कि वह धरती की चुंबकीय शक्ति का सही आकलन कर सके। पिछले कुछ दशकों से अफ्रीका से दक्षिण America तक के इलाके में चुंबकीय शक्ति तेजी से कम हो रही है। जर्गेन ने बताया कि अब सबसे बड़ा मुद्दा यह है कि यह पता करना होगा कि धरती के केंद्र में हो रहे बदलावों से कितना बड़ा बदलाव आएगा। क्या इससे धरती पर कोई बड़ी आपदा आएगी? आमतौर पर धरती की चुंबकीय शक्ति दो पॉइंट पाँच ज़ीरो लाख साल में बदलती है, लेकिन अभी इसमें काफ़ी साल बाकी है।